पिच्चर तो बड़ी है जो हिंदू के वसे से है जो महौल चलू है जो हिंदू लोग के जुलम हुए जो पहले आवर रही वरने किया था वो दिखाया जा रहा है तो आगे कि जो है लोग ये गलतिया नहीं होईगी क्योंकि ये जो पिच्चर देखेगा उनको आगे पता चल कुछ इतियास देखे उनको ने ये बनाया पिच्चर तो आज 500 साल का इतियास दिखा रहा है तो कुछ वजे है आगे आने लिए जो पीड़ी है जो लाइफ कम हो गई अगे थे उन लोगों का जो आज के डेट में भी अपने आपको एक भारूपया के रूप में लाने का प्रयास कर रहे हैं और उन लोगों का सही चरिते दिखाने का ये मूवी माध्यम है मैं कहूंगा कि जिस प्रकार से प्रभु राम का जन्म मूवी में मंदिर जो बना है उसमें जो संगर्स किये हैं उन लोगों की स्वास्तिक्ता दिखाई गई इस मूवी में और मैं तो जी चुका हूँ इस चीज से क्योंकि मैं अभी कारसेवक हूँ क्या वाध्य साथ तुकि इस यहन उद्यक के लिए क्या कुछ इस फिल्म में ऐसे आप देना चाहिए और यहीं ऊदेश को कहना चाहूंगा राम मंदिर तो हमने बना लिया अभी मथ्रा और कासी बाकी है कि यहाज जाए जाए चीन कर रहे देंदों के लोग डिम है जरूर देखें और वह इसलिए देखें क्योंकि मुवी में जो दिखाया गए वो चीज सब पता है हर किसी को पता है कि लेकिन वीडियो सामने से देखने से जो सताजा हो जाएगा और अपने धर्म के प्रती कि यह मतलब तेश हो जाएगा निमाग में किया करना है क्या नहीं करना है क्यूब कि मुवी करते हैं एक 2010 मुवी तुफ यसके लिए लड़ना पड़े यह कि आपका कोई घर है, और आपका ही घर आपसे चीना जा रहा हो तो इंसान मरने को तयार हो जाता ह। ये तो Sri Ram की bata थी बात ही कतम हो जाती है और ये मूवी ज़रूर देखी, क्योंकि इस्से क्या होख़ागा कि जो भी हमारे जी नहीं में इस फिल्म में नहीं हूँ मैंने लिकिन मैं सिंगर हूँ एजे माइन इस हैपी राय और मैंने श्री राम के लिए गाना भी बनाया है जो यूटूब पर देख सकते हैं मेरे प्रभू श्री राम हैपी राय डालकर जी राम के लिए मैं अक्वल दीया है मैं नहीं जाहोंगी जो मैंने गाना गाए हुआ है राम से सुन्दर राम से बढ़कर राम से सुन्दर राम से बढ़कर जग में कोई नाम नाहे सबके प्यारे सब के दोलारे मेरी प्रभूश्री राम है जै श्रीरामि के मैं दो अपने घर में बैठे ही सब हो चाहती हूं कि ज्यादा भीर लगाने की चाहती हु नहीं है अंतर आत्मा में अपनी खुद की खोच करो मतल Пशें जरूरी नहीं है कि भीर लगाना है वहां पर संख्या बढ़ा देनी है तो आराम से दर्शन करिए क्योंकि स्री राम आ चुके हरो रहेंगे हमेशा जब तक धरती और यह दुनिया रहेगी राम रहेंगे तो आराम से दर्शन करें पुजा पाठ करें आता है मचाने की किसी को जरूरत नहीं है क्योंकि हमेशा सत्य की ही विजय होती है और आज हुई है जी थैंकिस मुझे श्री फिल्म इस बैरी गूड बहुत अच्छी फिल्म है और कभी अच्छी तरीके से बनाए गई है खासियत यह कि जैसे हमारे हमसे कोई चीज चीज छीन ली जाती है या कभी मजबूरी में कोई चीज देनी पड़ती है तो वो चीज बापस आती है एक एक दिन मतला ऐसा समय आता है लाइफ में कि जो चीज छूट गई है वो चीज आपको आपको अटोमेटिकली मिल जाती ह ऐसा वक्त रहता है जैसे बोलते ना के दर्थी गोल है तो ऐसे वक्त भी घुमता रहता है बहुत अच्छी वाद है आप इस तरह से देख रहा हूं इस तरह से आप देख रहे हैं आज का दिन